Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE जहां मैं बात करती हूँ UAE और ट्रावल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि ईज से पहले UAE में तीन बड़े अपडेट्स हुए हैं तीन बड़े अनॉंसमेंट्स आये हैं क्या है ये अनॉंसमेंट्स जानने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को इन तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पदा चल सके तो दोस्तों पहला जो अपडेट आया है वो मोहरी की तरफ से आया है बहुत ही बढ़िया अपडेट है क्योंकि बहुत लोगों ने इस समय पे रमदान के पूरे महीने भी ओवर टाइम किया है fasting रहके भी बहुत लोगों ने over time किया है और normal workers ने भी बहुत ज़्यादा over time इस समय पे किया है तो महरी की तरफ से ये announcement हुआ है कि अगर कोई भी रमदान के time पे over time किया हो जो भी आपका working hour है उससे ज़्यादा आपने अगर काम किया है तो normal समय पे जितना over time company आपको देती है same उतना ही amount उतना ही percentage आपको रमदान के time पे भी मिलेगा कोई भी कम करना बढ़ाना कुछ नहीं होगा same as it is रहेगा बहुत लोगों क्या करते हैं कि रमदान के time पे भी जैसे माली जे 2 बज़े चुटी होती है रमदान के time पे और normal आपको 5 बज़े की चुटी होती है तो 5 बज़े तक काम करवा लेती है और आपको over time नहीं देती लेकिन ऐसा नहीं होगा 2 बज़े से लेके 5 बज़े तक जो आपने काम किया है वो over time होगा और over time as it is आपको पहले जितना मिलता था उतना ही मिलेगा सेकेंड अपडेट RTA की तरफ से हुई है कि दुपही शार्जा अजमान अबुधावी में इद के time पे 4 दिन parking बिलकुल free रहेगी कोई भी आपको parking fee देने की कोई भी ज़रुरत नहीं है वही ये announcement हुआ है अबुधावी में कि अगर आपका RTA का कोई भी fine है तो आपको उसको pay कर सकते हैं कुछ percentage 20-30% का discount आपको मिल सकता है तीसरी चीज़ जो ये बूली गई है कि अगर आप driving करते हैं चाहे commercial या private car चलाते हैं तो आपको driving ईद के time पे बहुत समझ के चलाना होगा क्योंकि roads में तो cameras होते हैं सारी चीज़े होती हैं साथ ही साथ में manually भी आपको check किया जाएगा कि आप अगर rough driving कर रहे हैं especially bikers को बोला गया है तो बिल्कुल भी इस time पैसा मत कीज़े क्योंकि fines आने की chances बहुत जादा है ठीक है तो बिल्कुल भी law का violation मत कीज़े जो भी traffic rules से speed हो गया यह हो गया सारी चीज़ों को maintain करके चलाए क्योंकि traffic fine इस समय पे बहुत जादा आने वाला है तो guys I hope यह video आप सबके लिए helpful रही होगी और भी कोई question हो comment box में जरूर बताएगे मलते हैं next video में नहीं update के साथ तब तक के लिए good bye and take care